हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको मैं सिखाऊंगा एक PROFESSIONAL LETTER TO EDITOR कैसे लिखा जाए। ये SCHOOL STUDENTS के लिए भी इम्पोर्टेंट है और जनरल पर्पस के लिए भी इम्पोर्टेंट है कि प्रोफेशनल लैंग्वेज में इफ़ेक्टिव तरीके से एडिटर को लेटर किस तरह लिखा जाए। लेटर सीखने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको समझ लेनी चाहिए। सबसे पहला ये कि एडिटर जो होता है वो किसी भी न्यूज़पेपर में ये डिसाइड करने के लिए एक ऑफिसर होता है कि क्या न्यूज़पेपर में प्रिंट होना चाहिए, मैगजीन में क्या छपना चाहिए, क्या नहीं छपना चाहिए। तो आपका जो लेटर है वो किसी ऐसे इशू पर आपको एडिटर को लिख करके भेजना है जो कि करंट हो या जो कि सोसाइटी या और जो इकोनॉमिकल या पॉलिटिकल मैटर्स होते हैं उनसे रिलेटेड हो, एजुकेशन से रिलेटेड हो या किसी ऐसे टॉपिक से रिलेटेड हो जिसमें पब्लिक का इंटरेस्ट होता है। तो ऐसे किसी टॉपिक पर हम अपने व्यूज़, क्योंकि न्यूज़पेपर में हम न्यूज़ रीड करते हैं और फिर अक्सर उस न्यूज़ पर मन करता है हमारा कि हम भी अपना रिस्पॉन्स दें, और इसका ही एक तरीका है LETTER TO EDITOR. आप उस रिस्पॉन्स को लिखते हो, अपने व्यूज़ लिखते हो किसी टॉपिक के ऊपर और एडिटर को भेज देते हो। एडिटर उसको रिव्यू करता है, देखता है और उसे लगता है कि ये प्रिंट होने लायक है, एक अच्छा टॉपिक डिस्कस किया गया है, तो एडिटर उसको अपने न्यूज़पेपर में जगह देता है और प्रिंट करता है। तो ध्यान रखना, ये सिर्फ एक ऐसी चीज़ होती है कि एडिटर ने छाप दिया, एक पब्लिक इंटरेस्ट का कोई टॉपिक आपने उठाया था, उसको न्यूज़पेपर में प्रिंट कर दिया गया ताकि लोग पढ़ें और आपका जो मैसेज है वो आपसे निकल करके दूसरे लोगों तक पहुंच पाए। First thing. दूसरा, इस तरह के लेटर्स में हम एडिटर से कोई रिक्वेस्ट नहीं करेंगे। ऐसा नहीं करेंगे कि भाई हमारे यहाँ ये प्रॉब्लम चल रही है या यहाँ पर या वहाँ पर ये प्रॉब्लम चल रही है और आप इसमें कुछ करो, क्योंकि एडिटर न्यूज़पेपर में क्या छपे और क्या नहीं छपे इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। एडिटर आपके यहाँ सोसाइटी में, लोकेलिटी में, शहर में, गांव में आकर के कुछ करवाएगा उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। तो लेटर में हम ये बात डिस्कस करते हैं एंड में कि जो भी हम प्रॉब्लम डिस्कस कर रहे हैं वो जो रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटी है उसकी, उनके कानों तक वो आवाज़ पहुंच सके, उनके कानों तक वो बात पहुंच सके और जो लोग उस मामले में कोई कदम उठा सकते हैं वो कोई एक्शन लें। तो एडिटर का काम इतना है कि आपकी बात को जनता तक पहुंचाए आपके लेटर के जरिए। इसलिए ध्यान रखना है लर्नर्स कि लेटर में एडिटर से हम कोई भी एक्शन लेने के लिए रिक्वेस्ट नहीं करते हैं। उससे हम जो रिक्वेस्ट करते हैं वो हमारी रिक्वेस्ट होती है कि हम एक सोशल इशू को उठा रहे हैं और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमें अपने न्यूज़पेपर में एक अच्छी सी जगह दें ताकि मैं अपने विचार, अपने कंसर्न्स जो हैं वो इस मामले पर एक्सप्रेस कर सकूं। So now let us learn the pattern of the letter. इस लेटर में मैं आपको एक प्रोफेशनल पैटर्न सिखा रहा हूँ। इसे हम मेन uh, लेटर को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करके सीखेंगे। First body part and last body part जो आप इस पैटर्न में सीखोगे वो डिटो आपको सेम हर लेटर में ऐसे ही रखना है। जो मिडल बॉडी पार्ट होगा उसकी आपको बिगिनिंग सीखने को मिलेगी और जिस तरह का भी क्वेश्चन आपके सामने आता है, बेसिकली क्लास नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए जिस तरह का क्वेश्चन सामने आता है उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो टॉपिक आप लोगे उस टॉपिक का आपका जो मेन कंटेंट होगा उसे आप अपना जो सेकंड बॉडी पार्ट होगा जो आपके डिस्कस करना है उसकी कुछ बातें आप अपने कॉमन अंडरस्टैंडिंग से डिस्कस करोगे। So now let us learn the letter. एक अच्छी लैंग्वेज में एडिटर का लेटर लिखना बहुत ही आसान काम है। सबसे पहला पॉइंट है एड्रेसिंग। जो भी क्वेश्चन आपके सामने होता है स्टूडेंट्स, उसमें आपका नाम लिखा होता है, आपका एड्रेस गिवन होता है कि आप इस जगह पर रहते हो और क्वेश्चन का जो मेन कंटेंट है वो गिवन होता है। तो सबसे पहले आप लिखोगे अपना सेल्फ एड्रेस। अपनी नोटबुक पर left hand side top corner से आप शुरू करोगे, सबसे पहले सेल्फ एड्रेस। उसके बाद आपको लिखनी है डेट, और डेट लिखते टाइम आपको ध्यान रखना है कि डेट में आपको मंथ का नेम लिखना है, नंबर नहीं। जैसे आज जब मैं इस वीडियो को प्रिपेयर कर रहा हूँ, ट्वेंटियथ फेब 2023, इसको अगर मैं लिखता हूँ twenty zero two twenty twenty three, ये इनकरेक्ट होगा। सो मंथ का आपको नेम लिखना है, मंथ आप पहले लिखो या बाद में, फरवरी ट्वेंटी लिखो या ट्वेंटियथ फेब, लेकिन आपको मंथ का नेम लिखना है। उसके बाद आप चाहो तो एक लाइन छोड़ सकते हो, चाहो तो मत छोड़ो। फिर आपको लिखना है द एडिटर, द टाइम्स. यहाँ पर अगर कोई किसी न्यूज़पेपर का नाम आपको गिवन है तो उस न्यूज़पेपर का नाम आपको लेना है, अदरवाइज आप ये द टाइम्स ऐसे का ऐसा भी लिखकर यूज कर सकते हो। न्यू दिल्ली या किसी और शहर का नाम गिवन है तो आप उसे यूज करो। यहाँ भी आप फिर से चाहो तो एक लाइन छोड़ सकते हो। और बता दूं मैं कि लाइन छोड़ना किसी तरह के पैटर्न का पार्ट नहीं होता है, ये सिर्फ लेटर हमारा साफ सुथरा दिखाई दे और गैप क्लियर हो इसलिए लाइन छोड़ देते हैं अच्छा लगने के लिए।
इसके बाद आप जो भी आपका लेटर का मेन कंटेंट या टॉपिक क्वेश्चन में गिवन होगा वो आपका सब्जेक्ट होगा। तो सब्जेक्ट इस तरह के प्रोफेशनल लेटर्स में आपको जरूर लिखना चाहिए। और अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं लिख रहे हो, अपने मन से ही कोई लेटर लिखना चाहते हो, तो main topic of the letter जो भी आप इस लेटर में डिस्कस करने वाले हो उसका हिंट आपको यहाँ देना है कि मैं इस मुद्दे पर, इस इशू या इस पॉइंट पर इस लेटर में डिस्कस कर रहा हूँ। So main topic of the letter. Suppose कि आप बात करना चाहते हो कि आपके एरिया में स्ट्रीट डॉग्स बहुत ज़्यादा हैं और हम गवर्नमेंट इसके बारे में कुछ करे, एडिटर नहीं करेगा, गवर्नमेंट करेगी, तो आप यहाँ लिखोगे the number of street dogs increasing in the surrounding, या इस तरह के जो भी चीज़ें आप डिफरेंट लेटर्स में डिफरेंट टॉपिक्स हो सकते हैं उसे आप यूज़ करोगे। तो ये था हमारा फर्स्ट पॉइंट, एड्रेसिंग, किस तरह से आपको एड्रेस करना है। चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जिसमें अब हम लेटर की मेन बॉडी को डिस्कस कर रहे हैं। स्टूडेंट्स, लेटर की मेन बॉडी को आप तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दोगे। पहले जो बॉडी पार्ट है उसमें आपको लिखना है, आपके सामने है, आप इंट्रोड्यूस करोगे अपने आप को कि आप क्या हो और आप क्या कहना चाहते हो। So sir, I would hereby like to request you to provide me a sacred column. Editor को आप बोल रहे हो कि सर मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने न्यूज़पेपर में, इन योर एस्टीम्ड न्यूज़पेपर, अपने सम्मानित, अपने प्रसिद्ध न्यूज़पेपर में एक अच्छा सा सेक्रेड कॉलम, एक अच्छा कॉलम मुझे प्रोवाइड करो। टू एक्सप्रेस माय कंसर्न्स, मेरे कंसर्न्स, मेरी चिंताएं या मेरे पॉइंट्स, मेरी बातें एक्सप्रेस करने के लिए, व्यक्त करने के लिए, over the matter of dash. इस डैश में जो आपने पीछे सब्जेक्ट लिखा है उसी सब्जेक्ट को आपको यहाँ लिख देना है कि इस मामले पर। और यहाँ पर स्टूडेंट्स आपके लेटर का, बॉडी का फर्स्ट पैराग्राफ कंप्लीट हो जाएगा। अब आप इसके बाद सेकंड पैराग्राफ अपने लेटर का लिखोगे, जो कि हम यहाँ पर पॉइंट नंबर थ्री में डिस्कस कर रहे हैं। मेन कंसर्न आपके लेटर का क्या होने वाला है। तो आप इस लेटर को, बॉडी पार्ट को शुरू करने के लिए बोलोगे, I may not be the first person, कि हो सकता है कि मैं कोई पहला पर्सन नहीं हूं टू रेज द इशू, जो इस मामले को उठा रहा है, but the gravity of the matter needs speculations, लेकिन मामले की जो ग्रेविटी यानी गंभीरता है उसमें थोड़े सोच विचार की तो जरूरत है, नीड्स स्पेकुलेशंस, उसमें स्पेकुलेशंस की तो जरूरत है। और फिर इसके बाद फुल स्टॉप लगा करके आप इसके आगे जितने भी पॉइंट्स दो तीन चार पाँच, क्योंकि आपको अपने लेटर को नियरली 150 वर्ड्स में फिनिश आप फिनिश करना है, तो अपनी मर्जी से आप जो भी अपनी नॉलेज से आप पॉइंट्स डिस्कस कर सकते हो वो यहाँ पर आपको डिस्कस करने हैं, आपको अपने points according to the question. तो ये था हमारा मेन बॉडी पार्ट्स का सेकंड पैराग्राफ लेटर का, जो कि थोड़ा सा बड़ा होता है कंपैरेटिवली, क्योंकि इसमें आपको अपने मैक्सिमम पॉइंट्स लिखने होते हैं। अगर आप चाहो तो अपनी तरफ से कोई सजेशन देना चाहते हो तो वो सजेशन भी आपको इसी सेकंड पैराग्राफ में देना है।
अब चलते हैं नेक्स्ट एंडिंग की तरफ। थर्ड पैराग्राफ, लास्ट पैराग्राफ, और इसके साथ हमारा लेटर एंड हो जाता है। थर्ड पैराग्राफ में आपको लिखना है I hope my opinions won't fall upon deaf ears. और ये बिल्कुल प्रोफेशनल लैंग्वेज है स्टूडेंट्स, लर्नर्स, ध्यान से इसको समझो। I hope my opinions won't fall upon deaf ears, मुझे उम्मीद है कि मेरे जो विचार हैं, ओपिनियन है, वो won't fall upon deaf ears, ये एक मुहावरा है, इसका मतलब है इग्नोर नहीं किए जाएंगे, अनसुने नहीं किए जाएंगे, अनदेखे नहीं किए जाएंगे। And the responsible authority would surely come up with a concrete solution. और जो भी जिम्मेदार अथॉरिटी, जिम्मेदार लोग हैं, वो जरूर कोई ठोस हल इसका लेकर सामने आएंगे, ठोस हल इसका निकालेंगे। इसके बाद आपको रिगार्ड्स और जो भी आपका नाम गिवन होगा वो यहाँ पर एक्स वाई जेड में लिख देना है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, अ, बहुत, अ, पहले से ट्रेडिशनली चला आ रहा है जिसमें थैंकिंग यू लिखते हैं, योर्स फेथफुली, योर्स ट्रूली, इस तरह के, वो अब मॉडर्न लैंग्वेज में इन सब की वैल्यू नहीं रही है, हटा दिया गया। सिर्फ regards, regards is sufficient. Regards का मतलब है कि पूरे सम्मान के साथ, अ, और नीचे फिर आपको एक्स वाई जेड। ज़्यादा अगर कुछ लिखना चाहते हो तो सिर्फ योर्स आप लिख सकते हो, और फिर भी अगर आप, अ, कुछ, अगर आप एक स्कूल स्टूडेंट हो और आपकी टीचर आपको बोलती है लिखने के लिए, तो आप योर्स ट्रूली, योर्स फेथफुली यहाँ लिख सकते हो। Otherwise in modern language there is no need, just say regards और अपना नाम, एक्स वाई जेड की जगह आपका अपना नाम, वो नाम जो क्वेश्चन में आपके लिए गिवन होगा। और अगर, अगर अब मैं बता दूं फिर से कि आप किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं लिख रहे हो, अपना पर्सनल एक लेटर लिख रहे हो, रियल लेटर लिख रहे हो एडिटर को, तो आप यहाँ पर, अ, अपना जो भी आपका अपना नाम है वो लिखोगे, ऑफकोर्स अपना नाम लिखोगे। अब इस लेटर को जरा पूरे एक कंबाइंड फॉर्म में देख लेते हैं। इस तरह से जो स्क्रीन पर दिख रहा है आपको, ये आपके लेटर का एक कंबाइंड फॉर्म होगा, जिसका पहला पैराग्राफ है I would hereby like to request you to provide me a second column in your esteemed newspaper to express my concerns over the matter of that subject, जो भी इधर आपको लिखना है। फिर उसके बाद सेकंड पैराग्राफ लिखोगे आप कि I may not be the first person. तो मैं बता दूं आपको स्टूडेंट्स कि आपको अपनी तरफ से लेटर में कुछ और करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी तरह से कंप्लीट प्रिपेयर्ड एक रेडीमेड लेटर है जो कि आपको एज इट इज जैसा है वैसा ही कर देना है। आपको अपनी तरफ से सिर्फ जो बीच का बॉडी पार्ट सेकंड पैराग्राफ है वहां पर कुछ पॉइंट्स या कोई सजेशन अगर आप लिखते हो तो आपको लिखना है। फर्स्ट पैराग्राफ पूरा सेम आपके पास है, क्वेश्चन से सब्जेक्ट आपको मिल जाता है, और लास्ट पैराग्राफ पूरी तरह से गिवन है आपके लिए, आपको रिगार्ड्स लिख के सिर्फ साइन करके इस लेटर को कर देना है। अगर आपके बोर्ड एग्जाम्स में या नाइन्थ, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ किसी भी क्लास में या और भी किसी लेवल पर आप इस लेटर को लिखते हो, आपको FULL MARKS मिलते हैं हंड्रेड परसेंट इन दिस लेटर। और ये पूरी तरह प्रोफेशनल है, आप लेटर को अपने एग्जाम्स के अलावा पर्सनल लाइफ के लिए भी यूज़ करते हो तब भी आपको श्योर सक्सेस मिलेगी। Well, I hope it was, uh, useful to you. If you liked it, do share my this video with others, with your friends, with your known people. Like this video, and of course, I know you will not forget to subscribe my channel. Thank you. Thanks for now. Thank you very much.